नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है Ashish Classes पर। बात कर रहे हैं ट्वेंटी एट्थ ऑफ जून के क्लास की। सबसे पहले देखेंगे वर्ड्स। पहला शब्द है ओवरटर्न। ये एक फ्रेजल वर्ब है और इसका मतलब होता है कैंसिल या रिवर्स। या तो कोई चीज़ है उसको आप निरस्त ही कर दें या फिर बिल्कुल विपरीत कर दें तो उसको बोलते हैं क्या? ओवरटर्न, पलट देना कह सकते हो। स्टैकअप, ये भी एक फ्रेजल वर्ब है। इसका मतलब है to increase, to increase in number और अमाउंट, संख्या या मात्रा में बढ़ाना, ठीक है, ये होता है क्या? स्टैकअप। स्टैकअप का मतलब है नंबर या अमाउंट में बढ़ोतरी करना, इंक्रीज करना। चिलिंगली दिख रहा है लास्ट में एल वाई है, तो L Y ending words generally क्या कहलाते हैं? एडवर्ब। और ये थोड़ा सा इफेक्ट इस तरह ध्यान रखें कि अगर एल वाई हटाएंगे आप तो फिर बचने वाला शब्द एडजेक्टिव होना चाहिए और एडजेक्टिव के साथ एल वाई जोड़ने पर जो शब्द प्राप्त होता है वो एडवर्ब होना चाहिए। चिलिंगली का मतलब होता है in horrifying manner, in horrifying manner मतलब डरावने तरीके से, ये होता है क्या? चिलिंगली। जंक्चर है वो नाउन है, इसका मतलब या तो आप पॉइंट कह सकते हैं या फिर आप इसे कह सकते हैं स्टेज। तो पॉइंट या स्टेज को क्या कहा जाता है? जंक्चर। मीन्स एक बिंदु कह दो, एक चरण कह दो, इसको बोलते हैं जंक्चर। फ्रॉट है, ये एक आप एडजेक्टिव कह सकते हैं। फ्रॉट का मतलब होता है टेंस, परेशान कह सकते हो, इन डिफिकल्टी कह सकते हो, चिंतित हो, परेशान हो, मुश्किल में हो, उसके लिए वर्ड यूज करते हैं फ्रॉट। नेक्स्ट है रोल बैक। रोल बैक एक फ्रेजल वर्ब है। फ्रेजल वर्ब का मतलब सीधा सा है कि वर्ब के साथ आप प्रेपोजिशन जोड़ रहे हैं। यहाँ प्रेपोजिशन है, ठीक है ना, ये प्रेपोजिशन जुड़ा, यहाँ पे ये जुड़ा हुआ है, तो ये फ्रेजल वर्ब्स है। रोल बैक का मतलब होता है कैंसिल या रिवोक, रद्द करना, निरस्त करना, कोई भी कानून आदि को समाप्त कर देना, एबोलिश करना, एब्रोगेट करना, ये सब मतलब हो जाएंगे। इनह्यूमेन है, ये एक एडजेक्टिव है और इनह्यूमेन से मतलब है कैलस या क्रूअल। या तो आप इसे कहेंगे कैलस और या फिर आप इसे नाम देंगे क्रूअल, मतलब निर्दयी कह सकते हो, है ना, तो ये हो जाएगा इनह्यूमन। तो ये आपका हुआ vocabulary section, seven new words, इसका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। एडिटोरियल का, अ, टाइटल है Regressive inhumane. Regressive प्रोग्रेसिव का ऑपोजिट है, प्रोग्रेसिव प्रगतिशील होता है, ये अवनति से संबंधित होता है, ऑपोजिंग प्रोग्रेस होता है। तो रिग्रेसिव के लिए आप लिख सकते हो क्या? Regressive.
Regressive का मतलब है अपोजिंग प्रोग्रेस, या फिर आप इसे कह सकते हैं बैकवर्ड। एडजेक्टिव है वैसे अगर पार्ट ऑफ स्पीच की बात करें। और इनह्यूमन का मतलब है कैलस या क्रूअल, अभी देखा था, ये भी एडजेक्टिव है। तो एक कानून है अमेरिका में अबॉर्शन से संबंधित, उस कानून के लिए कहा गया है Regressive और inhumane, कि ये जो कानून है वो Regressive है, पतनकारी है, आगे बढ़ना चाहिए लेकिन आप पीछे जा रहे हो, और निर्दयी है, कैलस है, सेंसिटिविटी उसमें है ही नहीं, है ना, उसके लिए नाम दिया गया Regressive और inhumane। अब देखिए विस्तार से पढ़ते हैं इसको। When a democracy rolls back a constitutional right, तो जब एक लोकतंत्र, अमेरिका एक लोकतंत्र है, तो अम-, जब एक लोकतंत्र जो है वो रोल बैक करता है, रोल बैक का मतलब क्या कहता है था, निरस्त करना, कैंसिल करना। तो जो एक लोकतांत्रिक देश है वो निरस्त करता है एक संवैधानिक अधिकार को, that has been in place. और कौन सा संवैधानिक अधिकार दैट लगा के बताया, वो अधिकार जो कि अस्तित्व में रहा है कब से, for almost half a century, लगभग 50 सालों से। It must consider itself, तो उस लोकतांत्रिक देश को समझना चाहिए अपने आप को इन डीप पेरिल की वो अब बहुत बड़े खतरे में है। ठीक है, पेरिल जो शब्द है इसका मतलब होता है डेंजर, पेरिल से मतलब है डेंजर। तो जब कोई लोकतांत्रिक देश कोई संवैधानिक अधिकार को वापस लेता है, कोई संवैधानिक अधिकार जो 50 साल से आपके साथ है, अगर आप उसको वापस ले रहे हो, उसको आप रद्द कर रहे हो, तो समझ जाइए कि आपका लोकतंत्र जो, लोकतंत्र जो है वो खतरे में है, बहुत बड़े खतरे में है। डेमोक्रेसी की वर्ब है वो रोल्स है। इसके बाद that relative pronoun है जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट के लिए आ रहा है, हैज बीन इसकी वर्ब है। इट है इसकी वर्ब मस्ट कंसीडर है, इट है यहाँ पे लोकतांत्रिक देश यूएस के लिए कह रखा है। मस्ट एक मॉडल होता है जो ऑब्लिगेशन या कंपल्सन के लिए आता है, बाध्यता के लिए आता है। फॉर या सिंस के साथ जब आप टाइम लगाते हो, ये फॉर है और इसके साथ आपने टाइम लगाया ऑलमोस्ट हाफ ए सेंचुरी, तो उसमें परफेक्टिव एस्पेक्ट का प्रयोग करते हैं। दो तरह के टेंस होते हैं, प्रेजेंट और पास्ट। दो ही एस्पेक्ट होते हैं, या तो प्रोग्रेसिव या परफेक्टिव, मतलब क्रिया या तो अपूर्ण होती है या पूर्ण होती है। परफेक्टिव एस्पेक्ट लगेगा तो ये परफेक्ट लग रखा है, हैज के साथ बीन लगा रखा है, ठीक है। और इसमें काम की बात, डीप है वो एडजेक्टिव है, पेरिल वहां पे नाउन है। ऑलमोस्ट का मतलब अधिकांश होता है, बाकी सब पता ही है आपको। आगे देखिए, the US stand set, अब जो अमेरिका है वो खड़ा है कहां पर, that fraud juncture now, उस टेंस्ड सिचुएशन में, इस समय, जंक्चर मतलब इस पॉइंट पर, आफ्टर it supreme court, कब, जब you, US का जो सुप्रीम कोर्ट है उसने 6-3 की मेजोरिटी, मतलब मान लीजिए 9 जजेस हैं, 6 ने एक पक्ष में डिसीजन दिया, 3 ने दूसरे पक्ष में डिसीजन दिया, तो 6-3 की मेजोरिटी से ओवरटर्न्ड, ओवरटर्न का कैंसिल या फिर रिवर्स है। इस सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, यूएस के सुप्रीम कोर्ट ने कैंसिल मतलब एक रिवर्स कर दिया। 1973 की एक रूलिंग थी, रूलिंग का जजमेंट होता है, मतलब 1973 में इसने एक जजमेंट दिया था इस केस में।
ठीक है, और क्या कहा था इसने, एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट जो था अबॉर्शन का, उस समय एक संवैधानिक अधिकार दिया था कि अभी अबॉर्शन आप करवा सकते हो, गर्भपात करवा सकते हो, उस अधिकार को हटा दिया इसने। तो एक टेक अवे मतलब रिमूव कर देना, हटा देना। फिर टेक का मतलब लेना, अवे का मतलब दूर, आप उस अधिकार को इनसे दूर ले गए, उसको रिमूव कर दिया। समझने वाली बात है, यूएस के साथ में स्टैंड्स क्रिया दे रखी है। सुप्रीम कोर्ट की वर्ब जो है वो ये ओवरटर्न्ड है। तो यूएस जो है अब फ्रॉड जंक्चर में है। फ्रॉड यहाँ पे एडजेक्टिव है, फ्रॉड का टेंस एंड डिफिकल्टी है। जंक्चर का मतलब, जंक्चर का मतलब होता है पॉइंट या स्टेज, नाउन है ये, ठीक है। तो अब उसी टेंस्ड सिचुएशन में है, किसमें, कि भी लोकतंत्र इसका खतरे में है, ऊपर जो बात हमने की। कब, जब इसका सुप्रीम कोर्ट है, इसने 6-3 की मेजोरिटी से 1973 का एक रूल था, एक रो वर्सेस वेड एक केस था, उसमें इसने एक संवैधानिक अधिकार दिया था, उस संवैधानिक अधिकार को इसने हटा दिया। इसके बाद अब ये इसका लोकतंत्र जो है खतरे में पड़ गया है। यूएस की वर्ब स्टैंड्स, सुप्रीम कोर्ट की verb overturn, fraud adjective, juncture noun, overturn verb. इसके अलावा और कुछ इसमें है नहीं काम की बात। राइट के बाद में टू लगता है, किसका अधिकार है, right to speech, right to education, right to abortion, इस प्रकार से राइट के बाद टू लगाते हैं। यूएस के पहले द है क्योंकि यूएस के साथ में यूनाइटेड वर्ड जोड़ रखा है, तो यूएस के पहले, यूके से पहले, यूएई से पहले, इनसे पहले द का प्रयोग करेंगे क्योंकि इसमें यूनाइटेड शब्द जोड़ रखा है, ठीक है। आगे देखिए, इन वन ब्लो, एक ब्लो में, ब्लो का मतलब एक आघात है, एक प्रकार से शॉक कर देने वाली घटना है, ठीक है। शॉक करने वाली घटना के लिए ब्लो शब्द का यूज करते हैं, अटैक के लिए यूज करते हैं। ऑन जून 24, 24 जून को इट विड्रू, इट यहाँ पे आ रहा है क्या, इस सुप्रीम कोर्ट के लिए। तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, विड्रॉ कर लिया। विड्रॉ की सेकंड फॉर्म विड्रू है। फ्रॉम विमेन, महिलाओं से, एनीवेयर इन द कंट्री, महिला चाहे देश में कहीं की भी हो, ठीक है। अब विड्रू क्या कर लिया महिलाओं से, their right, उनका अधिकार, टू रिप्रोडक्टिव, प्रजनन की जो संबंधित होता है ना, बच्चे को जन्म देने समय उसको रिप्रोडक्टिव बोलते हैं। बॉडीली, शरीर से संबंधित, ऑटोनॉमी, स्वायत्तता, आज़ादी, स्वतंत्रता, फ्रीडम। तो महिलाओं को जो एक अधिकार दे रखा था कि आप बच्चे को जन्म देने का अधिकार, ये आपकी स्वायत्तता है, इसमें कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता, आप उसका अबॉर्ट करवा सकते हैं, ये आपका शरीर है, आप चाहें वैसे कर सकते हैं। तो ये जो अधिकार है ये छीन लिया इस सुप्रीम कोर्ट ने। तो ऑन जून 24 है, जब पर्टिकुलरली किसी डे और डेट की आप बात करते हो, यहाँ पे फोर्थ, जून 24 दे रखा है, तो अगर आप डेट की बात कर रहे हो, ऐसे हो सकता है कभी डे, डे की बात करें, लेकिन डे और डेट पर्टिकुलर होना चाहिए, उसी डे और डेट की बात हमें करें तो वहाँ पे ऑन का प्रयोग करते हैं। एक बात। दूसरी बात, इट के साथ ये विड्रू है, इट की वर्ब है। विड्रू जो है वो विड्रो की सेकेंड फॉर्म है। फर्स्ट फॉर्म होती है विड्रो, सेकेंड फॉर्म होती है विड्रू, और थर्ड फॉर्म होती है वो विड्रॉन होती है।
ये तो इसकी फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड फॉर्म है। पुल आउट इसका एक वर्ब होती है, पुल आउट फ्रेजल वर्ब, उसका मतलब भी यही होता है। और ऑटोनॉमी का मतलब आज़ादी, फ्रीडम है ना, स्वायत्ता, और बॉडीली और रिप्रोडक्टिव दोनों ही एडजेक्टिव हैं, ऑटोनॉमी यहाँ पे नाउन है, बाकी इसमें कुछ खास नहीं है। विमेन यहाँ प्लूरल है, इसका प्रोनाउंसिएशन विमेन होता है, अगर एक वचन होता तो वुमन इसको बोलते हैं, W O M N, woman होता। आगे बढ़िए, विद रो, अब ये रो वर्सेज ये जो केस था रो वर्सेज वेड, इसमें रो एक पार्टी जो थी उसकी जीत हुई थी। तो ये जो रो, अ, के साथ as well as the 1992 decision in Planned, uh, Parenthood versus Casey, ठीक है, इसके साथ साथ एक और केस था उन्नीस सौ बानवे का डिसीजन था, इस केस की बात कर रहे हैं, that upheld रो, और इस केस में भी क्या है, सपोर्ट किया गया रो का। अपहेल्ड जो है अपहोल्ड की सेकेंड फॉर्म है, अपहोल्ड का मतलब होता है, अ, सपोर्ट करना, ठीक है, समर्थन करना। तो इस केस में भी रो का जो सपोर्ट किया गया, the court returned, तो अब कोर्ट ने क्या किया, returned the issue of abortion to the people's elected representatives. तो कोर्ट ने रिटर्न कर दिया ये जो मुद्दा है अबॉर्शन का, लोगों, आ, मतलब ये मुद्दा जो है इसको रिटर्न कर दिया, किसको दे दिया, लोगों के चुने हुए प्रतिनिधि को, कि अब ये डिसाइड करेंगे ये अपने क्षेत्र में ऐसा चाहते हैं कि नहीं चाहते हैं, ये डिसाइड करेंगे। तो एक तरफ ये वाला केस था रो वर्सेस वेड वाला, एक तरफ ये वाला केस है, इसमें भी डिसीजन था, और इस केस के अंदर भी क्या है, क्या किया गया, इसमें भी रो का ही सपोर्ट किया गया था, ठीक है, गॉन, मतलब अब ये चीज़ जो जा चुकी है। तो अब रो और ये वाला केस चूंकि अब हाथ से निकल चुका है, रो तो चला ही गया, ये वाला केस तो इसने मना कर ही दिया, कौन पचास साल से इनके साथ था ये अधिकार, लेकिन अब ये इन्होंने छीन लिया अधिकार। इस वाले केस में भी यही हुआ था, अपहेल्ड, अपहोल्ड किया था इसने रो को। अब कोर्ट ने क्या किया है, इस अधिकार को जो अबॉर्शन का अधिकार है, ये निर्णय सौंप दिया है लोगों के चुने हुए प्रतिनिधियों को, ठीक है। तो यहाँ पे दैट की वर्ब है अपहेल्ड, that यहाँ पे आ रहा है इस केस के लिए, रिलेटिव प्रोनाउन है, कोर्ट की वर्ब है returned. States can now decide, अब राज्य डिसाइड कर सकते हैं, स्टेट्स की वर्ब है वो can decide है, now adverb of time है। वेदर टू बैन अबॉर्शन, क्या डिसाइड कर सकते हैं कि क्या अबॉर्शन, अ, बैन करना है, and in at what stage, और किस स्टेज पर करना है, इन अ प्रेगनेंसी एंड, मतलब प्रेगनेंसी की किस स्टेज में, कि मान लीजिए कितने समय की प्रेगनेंसी है उस इस, इस हिसाब से वो डिसाइड कर सकते हैं, अंडर what circumstances, और किस परिस्थिति में अबॉर्ट करवाना है ये भी डिसाइड कर सकते हैं। स्टेट्स के अधीन ये मुद्दा भेज दिया है कोर्ट ने। स्टेट्स की वर्ब can decide हो गई, और नाउ है वो एडवर्ब ऑफ टाइम है, समय बताने वाले शब्द जो होते हैं वो एडवर्ब ऑफ टाइम होते हैं। वेदर तब लगाते हैं जब आपके दिमाग में क्वेश्चन मार्क लग रखा है कि क्या ऐसा कर सकते हैं कि नहीं, तो इसके लिए वेदर लगाते हैं, ठीक है। आगे देखिए, the fight over abortion, जो लड़ाई है किसको लेकर, अबॉर्शन को लेकर, ओवर यहाँ पे प्रेपोजिशन है, ओवर यहाँ पे है प्रेपोजिशन। ओवर का यहाँ पे जो मतलब है वो है कंसर्निंग, या रिगार्डिंग, से संबंधित, ये इसका मतलब है। कंसर्निंग या रिगार्डिंग इसका मतलब है फिलहाल। तो जो फाइट है किसको लेकर, किसके संबंध में, इस एबॉर्शन के संबंध में, has been the US most passionately waged ideological battle. ये तो हो गया वैचारिक बैटल, लड़ाई, और लड़ाई कंटिन्यू करना, लड़ाई लड़ना, उसके लिए शब्द यूज करते हैं वेज। वेज वैसे मजदूरी भी होती है, अगर आप नाउन के रूप में लोगे, पनिशमेंट भी होता है। यहाँ पे वेज है क्रिया, इसका मतलब है कंटिन्यू ए फाइट और बैटल, कोई लड़ाई जारी रखना, ठीक है। तो जो लड़ाई है किसको लेकर, एबॉर्शन को लेकर, वो रही है। इस वाइट की वर्ब हैज बीन है क्या, यूएस की मोस्ट पैशनेटली वेज्ड, वेज्ड क्रिया है, ये एडवर्ब है, क्रिया की विशेषता बता रहा है। तो सबसे ज़्यादा जोश से लड़ी गई लड़ाइयाँ जो हैं, वैचारिक लड़ाइयाँ हैं, उनमें से एक लड़ाई ये रही है, ठीक है। अच्छा जी, सबसे ज़्यादा मतलब यही मतलब पैशनेट तरीके से लड़ी गई लड़ाई है। यूएस के साथ देखिए अपोस्ट्रोफे एस है, हालाँकि अपोस्ट्रोफे हम तब नहीं लगाते हैं, मतलब एस नहीं लगाते हैं अपोस्ट्रोफे के बाद जब प्लूरल नाउन दे रखा हो और एस और ई एस से एंड होता हो। लेकिन जब प्रॉपर नाउन हो, जब किसी देश का नाम है, किसी, अ, व्यक्ति का नाम है और उसके लास्ट में एस दे रखा है आपको, तो फिर आप अपोस्ट्रोफे एस लगा सकते हैं। तो यूएस देश का नाम है, प्रॉपर नाउन है, तो अपोस्ट्रोफे एस अलाउड है यहाँ पे। जिनेटिव केस हम इसको बोलते हैं, ठीक है। अगर आप नाउन आपने पढ़ा है, केस पढ़े हैं, तो जिनेटिव केस एक प्रकार है, वो वाला केस ये है। आगे देखिए, with a focus that denies any space for compassion. Compassion का मतलब मर्सी होता है, दया होता है, ठीक है। तो अब इसके साथ कि फोकस, फोकस मतलब ध्यान केंद्रित करने की चीज है। That denies, वो फोकस जो डिनाई करता है, एनी स्पेस जो रिजेक्ट करता है, डिनाई करता है कोई भी स्पेस कंपैशन का, इसमें दया का कोई स्थान नहीं है या सम्मान का कोई स्थान नहीं है। लिबर्टी मतलब फ्रीडम, आज़ादी के लिए। कंजर्वेटिव्स है प्रायोरिटाइज, तो कंजर्वेटिव जो लोग हैं, कंजर्वेटिव किनको बोलते हैं, जो ट्रेडिशंस को फॉलो करते हैं, जो चेंज का विरोध करते हैं, जो परंपराओं को फॉलो करते हैं, तो वो कंजर्वेटिव जो हैं उन्होंने प्रायोरिटाइज किया है, प्रायोरिटाइज में प्राथमिकता देना, the task of having Roe overturn for decades. क्या प्रायोरिटी दी है कि जो, अ, रो वाला जो केस था उसके अंदर डिसीजन दिया था उसको ओवरटर्न कर दिया है, है ना। तो इन्होंने प्रायोरिटी दी है उस टास्क को। टास्क क्या है कि भाई इसको ओवरटर्न कर दिया जाए फॉर डिकेड्स, दशकों के लिए, काफ़ी वर्षों के लिए इसको ओवरटर्न रखा जाए, इसको निरस्त माना जाए, इसका इन्होंने सपोर्ट किया है। तो with a focus that denies, तो एक ऐसा फोकस जिसमें कि डिनाई किया गया है किसी दया को या फिर रिस्पेक्ट को, लिबर्टी की। ना तो आपने आज़ादी का रिस्पेक्ट किया, ना ही कोई दया का इसमें स्थान है। इस चीज़ के साथ में कंजर्वेटिव जो है उन्होंने प्रायोरिटी दी है किस काम को, कि भाई रो को ओवरटर्न करने के काम को, कि जो ये डिसीजन आपने दिया था कोर्ट ने कि अबॉर्ट करने का अधिकार पूरे तरीके से सोलली वीमेन का ही है, महिलाएँ सोचेंगी इस बारे में और कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता, अब ये अधिकार स्टेट्स को दे दिया गया है, है ना, और अब यहाँ पे कानून बना दिया गया है। तो ये अब क्या कह रहे हैं कि भाई इस टास्क को प्राथमिकता दी है कि हाँ आप ऐसा करें, ये कंजर्वेटिव्स के विचार हैं। दैट की वर्ब है डिनाइज, कंजर्वेटिव्स की वर्ब है have prioritised. With the court now having attained a conservative super majority, अब कोर्ट के पास क्या है, प्राप्त कर ली है। अटेन का मतलब प्राप्त करना है, गेन करना है। कंजर्वेटिव की सुपर मेजोरिटी इनके पास है, बहुत बड़ा बहुमत इसके पास है कोर्ट के पास, ये लोग इनके साथ हैं कोर्ट के। The decision had been imminent, और डिसीजन जो इमिनेंट था, इमिनेंट का मतलब होता है अबाउट टू हैपन। इमिनेंट का मतलब क्या होता है? अबाउट टू हैपन, जो कि निकट भविष्य में घटित होने ही वाला हो, उसे क्या कहा जाता है? इमिनेंट। जो घटित होने ही वाला हो उसे क्या कहा जाता है? इमिनेंट। तो कह रहा है कि भाई अब जब कोर्ट जो है प्राप्त कर चुका है कंजर्वेटिव सुपर मेजोरिटी, तो डिसीजन जो था वो इमिनेंट था, बिल्कुल निकट ही डिसीजन था। सम रिपब्लिकन रूल्ड स्टेट्स, तो कुछ ऐसे राज्य जहां पर रिपब्लिकन पार्टी संभाल रही है सत्ता, हैव स्टार्टेड बैनिंग अबॉर्शन, इन्होंने अबॉर्शन को बैन करना कर दिया शुरू। स्टार्ट के साथ देखो बैनिंग है, स्टार्ट के साथ जेरेंड लगता है, याद रखिएगा आईएनजी लगता है। With trigger laws, trigger laws का मतलब होता है ऐसे कानून जो फिलहाल अनएनफोर्सिएबल है, फिलहाल इरेलीवेंट नहीं है, फिलहाल ये प्रासंगिक नहीं है, लेकिन आगे चलकर ये प्रासंगिक हो सकते हैं, आगे चलकर ये एनफोर्सिएबल हो सकते हैं, लागू किए जा सकते हैं। तो ट्रिगर लॉज अभी अस्तित्व में है। इन प्लेस का मतलब एग्जिस्टेंस में होना, इन एंटिसिपेशन का मतलब पूर्वानुमान में, एंटिसिपेशन का मतलब होता है पूर्वानुमान या पहले से ही, ऑफ सच ए जजमेंट, ऐसे किसी निर्णय के। क्या कहना चाह रहा है फिर समझिए। इस चीज़ के साथ कि कोर्ट जो है अब वो प्राप्त कर चुका है, सुपर मेजोरिटी इसको प्राप्त है कंजर्वेटिव की, तो डिसीजन जो था बिल्कुल सामने था, ठीक है। डिसीजन ये था कि कुछ रिपब्लिकन जो राज्य हैं जहां पर रिपब्लिकन पार्टी की सत्ता है, उन्होंने स्टार्ट कर दिया एबॉर्शन को बैन करना, और इसमें ट्रिगर लॉज जो हैं वो अभी अस्तित्व में हैं। किसके चलते, मतलब ऐसा कोई जजमेंट अगर आए तो उसके एंटिसिपेशन में ट्रिगर लॉज यहाँ पे अस्तित्व में है। सच ए जजमेंट, मतलब ये जजमेंट वो है जब कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि एबॉर्शन जो है वो बैन नहीं है, एबॉर्शन जो है पूरी तरीके से महिलाओं का अधिकार है, ऐसा कोई डिसीजन आएगा तो इसमें ट्रिगर लॉज उन्होंने बना दिए कि पहले से ही अगर ऐसा डिसीजन आएगा तो काउंटर करने के लिए लॉज काम करेंगे। ट्रिगर लॉज बता दिया मैंने क्या होता है। अब समझने की बात, डिसीजन की वर्ब है वो हैड बीन है, इमिनेंट एडजेक्टिव है और कॉम्प्लीमेंट है यहाँ पे। Some Republican ruled states, states की वर्ब है वो हैव स्टार्टेड है, स्टार्ट के साथ सीधा I N G gerund का प्रयोग कर रखा है, और सच के बाद में जब आप नाउन लगाते हैं तो सीधा आ, या तो काउंटेबल नाउन लगा रहे हैं तो या तो आप आर्टिकल लगाएंगे उससे पहले सिंगुलर है तो, और अगर प्लूरल है ये तो जजमेंट्स करते फिर आप ए नहीं लगाते, दो चीज़ें हो सकती हैं। Other red states with follow, red state का मतलब है जहां पर रिपब्लिकन पार्टी की सत्ता है, ठीक है ना, जहां पर रिपब्लिकन पार्टी सरकार बना के रखी है उन स्टेट्स को हम रेड स्टेट्स के नाम से जानते हैं। अदर के साथ में याद रखना है आपको कि नाउन प्लूरल आती है तो यहाँ पे स्टेट्स दे रखा है, अदर है इसलिए। The other होता तो नाउन हम सिंगुलर प्लूरल दोनों में से कोई सा भी लगा सकते हैं, वो डिपेंड करता है, स्पेसिफिक रेफरेंस होता है। अदर स्टेट्स विद फॉलो, तो ये जैसे कुछ इन्होंने शुरू कर दिया है तो अन्य जो रेड स्टेट्स हैं जहां पर रिपब्लिकन पार्टी की सत्ता है वो भी इस ट्रेंड को फॉलो करेंगे, इसी के पीछे पीछे चलेंगे।
This supreme court decision, अब ये जो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय है डोब्स वर्सेज जैक्सन, अब ये एक डिसीजन का नाम है, एक कोर्ट केस का नाम है। Women's health organisation has in effect, in effect का मतलब इन ऑपरेशन, ठीक है, प्रभावी, प्रभावी रूप से जो फिलहाल ट्रेंड में है। तो सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन जो है उसने डिवाइड कर दिया है यूएस को टेरिटोरियली, मतलब क्षेत्र के हिसाब से बांट दिया है, टेरिटरी के हिसाब से बांट दिया है। States where women have the right to abortion, कैसे बांटा है कि कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर महिलाओं को अधिकार है किसका, अबॉर्शन का, एंड those, और कुछ राज्य ऐसे हैं वेयर they do not, जहां पर महिलाओं को ऐसा अधिकार नहीं है, तो ऐसे टेरिटोरियली बांट दिया है। तो सुप्रीम कोर्ट का निर्णय, ये एक केस है, इसमें सुप्रीम कोर्ट डिसीजन, इसकी वर्ब है हैज डिवाइडेड। इन इफेक्ट यहाँ पे वैसे एडवर्ब का काम करेगा, फ्रेज है, प्रेपोजिशनल फ्रेज है, इनफैक्ट का मतलब है इन ऑपरेशन। तो इसने अब, अ, सुप्रीम कोर्ट डिसीजन ने क्या कर दिया है, यूएस को टेरिटोरियली बांट दिया है। कैसे बांटा है, हाइफन लगा के बताया, कुछ राज्य ऐसे जहां पर महिलाओं का अधिकार है अबॉर्शन का और कुछ ऐसे जहां पर उनको अधिकार नहीं है, ऐसे बांट दिया सुप्रीम कोर्ट के निर्णय ने अमेरिका को टेरिटोरियली। टेरिटोरियली है वो एडवर्ब है, सुप्रीम कोर्ट डिसीजन की वर्ब हैज डिवाइडेड है, विमेन की वर्ब हैव है और दे की वर्ब do not है, not adverb of negation होता है। वेयर they do not, जहां पर उनका अधिकार नहीं है, विमेन विद अनप्लान्ड और अनवांटेड प्रेगनेंसीज, महिलाएं जिनको जो प्रेग्नेंट हैं लेकिन वो अनवांटेड प्रेगनेंसी है या अनप्लान्ड है, including possibly in some jurisdiction, तो जिसमें कुछ ऐसे न्यायिक क्षेत्र भी शामिल हैं। जुरिस्डिक्शन का मतलब होता है न्यायिक क्षेत्र। Those that endanger the mother's life, कुछ ऐसे भी यहाँ पे वो, अ, एस्पेक्ट मान लीजिए जिस जो कि महिलाओं के जीवन को खतरे में डालता है, एंडेंजर का मतलब खतरे में डालना, और are a result of rape और इंसेस्ट, इंसेस्ट का मतलब होता है इलीगल तरीके से सेक्सुअल रिलेशन बनाने को बोलते हैं इंसेस्ट, और या फिर रेप या इंसेस्ट के कारण ऐसा हुआ है। मे हैव नो ऑप्शन, तो उन महिलाओं के पास कोई विकल्प नहीं है, but to seek medical assistance, केवल एक ही विकल्प है कि वो मेडिकल असिस्टेंस लें, डॉक्टर्स की सहायता लें इन अदर स्टेट्स, अन्य राज्यों में। अदर के साथ में नाउन प्लूरल है, इसलिए मैंने इसको हाईलाइट किया है, ठीक है। जहां उनको अधिकार नहीं है, उन राज्यों की बात है जहां महिलाओं का अधिकार नहीं है अबॉर्ट करवाने का, तो दे की verb do not, do not यहां पर एडवर्ब ऑफ निगेशन। महिलाएं कौन सी, वो महिलाएं जिनको अनप्लैंड या अनवांटेड प्रेगनेंसीज हैं, जिसमें शामिल हैं including possible in some jurisdiction, मतलब कुछ न्यायिक क्षेत्रों में शामिल हैं वो केसेस भी जो खतरे में डालते हैं महिला के जीवन को, मतलब वहां तो अबॉर्ट करवा ही सकती थी महिलाएं, कि जहां पे महिलाओं के जान को खतरा है या फिर वो प्रेगनेंसी रेप या इंसेस्ट के कारण है, तो उनके पास भी कोई ऑप्शन नहीं बचा है, एक ही ऑप्शन बचा है कि मेडिकल असिस्टेंस सीक करे अन्य राज्यों में, ठीक है। अब अदर के साथ नाउन प्लूरल है तो इसके बारे में मैं बताता रहता हूं कि अदर और अनदर दो चीज़ें आप ध्यान रखें, जेनरिक रेफरेंस ये है, अदर के साथ नाउन आती है प्लूरल और अनदर के साथ नाउन आती है सिंगुलर।
अदर के साथ नाउन कैसी आती है प्लूरल, अनदर के साथ नाउन कैसी आती है सिंगुलर, ये ध्यान रखना है। अच्छा, इसके अलावा the other अगर लगा देंगे आप तो ये स्पेसिफिक रेफरेंस बन जाएगा। इसके साथ आप सिंगुलर और प्लूरल कोई सा भी नाउन लगा सकते हैं, वो डिपेंड करेगा कॉन्टेक्स्ट पर, सेंटेंस के मीनिंग पर। एक तो ये ध्यान रखना है अदर वाला। और तो इसमें एज ए रिजल्ट ऑफ ये जो होता है इसका मतलब के परिणाम स्वरूप होता है। एंडेंजर, जब किसी शब्द के पहले एन लगाते हो आप, ये चाहे प्रीफिक्स हो या सफिक्स हो, दोनों ही नाउन, अ, क्रिया बनते हैं। जैसे एंडेंजर में प्रीफिक्स है, अगर मैं वीकन कर दूंगा तो ये सफिक्स है, ई एन लास्ट में है तो ये भी नाउन, अ, क्रिया है। स्ट्रेंथन करोगे तो यहाँ पर भी ये सफिक्स है तो ये भी वर्ब है, ठीक है। और ई एन पहले लगा रहे हो, जैसे एंडेंजर है, एनफीबल है, है ना, तो इसको आप, अ, वर्ब ही मानेंगे। सीक का मतलब तलाशना, चाहना, कोशिश करना, ये सब है। इसके आगे देखिए ये आज के questions, persuasive, clandestine, overturn, juncture, इनका मीनिंग आपको बताना है। सेशन को जरूर से लाइक और शेयर कर दें और दो प्लेटफॉर्म्स पर जुड़ें, एक Ashish Classes Telegram चैनल जहां पर आपको पर डे इसका पीडीएफ मिलता है सुबह जल्दी विद वोकेबलरी और काफ़ी सारे क्वेश्चंस मिलते हैं और नोटिफिकेशंस मिलते रहते हैं। साथ ही जुड़ना है Ashish Classes एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें, वहां पर पेड कोर्सेज अवेलेबल हैं, उन कोर्सेज को विजिट करें, वहां पर आप देख सकते हैं, ठीक है। This needs resources, अब इसके लिए ज़रूरत पड़ती है रिसोर्सेज की एंड सपोर्ट स्ट्रक्चर्स, और आवश्यकता पड़ती है सपोर्ट स्ट्रक्चर्स की। दिस की वर्ब है वो नीड्स है, है ना। इसके लिए ज़रूरत पड़ेगी संसाधनों की और सपोर्ट स्ट्रक्चर्स की, जहां पे मेडिकल असिस्टेंस सीख करें उसकी बात कर रहे हैं। And many women will be left, और बहुत सारी महिलाएं होंगी जिनके पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा अदर देन, केवल इसके अलावा। जैसे वो बट टू दे रखा था ना वहां पे, बट का मतलब भी के अलावा था, वो प्रेपोजिशन था। देखिए पिछले स्लाइड में यहाँ जो बट they रखा है आपको, ये बट यहाँ प्रेपोजिशन के रूप में है कि कोई चारा नहीं है इसके अलावा, ये के अलावा एक्सेप्ट के अर्थ में आ रहा है। ठीक ऐसा ही यहाँ पे है कि जिनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है, एक ही ऑप्शन है, और वो ऑप्शन क्या है, क्लैंडेस्टीन। क्लैंडेस्टीन का मतलब क्या होता है, सीक्रेट, फर्टिव, रहस्यमयी, मतलब छिपा हुआ, गुप्त, सीक्रेट या फर्टिव। अनसेफ, असुरक्षित, अबॉर्शंस नियर होम, घर के नजदीक, ठीक है। तो अब इसके लिए अब मेडिकल असिस्टेंस उनको चाहिए, तो इसका मतलब उनको रिसोर्सेज की जरूरत पड़ेगी, सपोर्ट स्ट्रक्चर्स की जरूरत पड़ेगी, और बहुत सारी महिलाओं के पास कोई ऑप्शन नहीं बचा है, घर के नज़दीक ही वो अनसेफ या क्लैंडेस्टीन अबॉर्शन करवाए, ठीक है। अब दिस की वर्ब नीड्स, मैनी यहाँ पे डिटर्मिनर है और इसके साथ नाउन प्लूरल आ रही है, मैनी वीमेन, इसकी वर्ब है वो will be left है, मैनी वीमेन ये पूरा ही सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब है वो will be left है। बी के साथ थर्ड फॉर्म है लेफ्ट, तो ये पैसिव वॉइस है। आगे देखिए, फिर कह रहा है कि चिलिंगली मतलब बड़ी भयावह स्थिति है, बहुत ही हॉरिफाइंग कंडीशन है, there is fear, there से स्टार्ट है तो इन्वर्जन है, फियर की वर्ब is है, तो डर है इस बात का कि that miscarriages would be subject to, कि जो मिसकैरेज होते हैं उसके अंदर भी क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन होगा। मिसकैरेज मतलब, अ, प्रेगनेंसी पूरी होने से पहले ही बच्चे को जन्म देना, ये एक, अ, हो सकता है एक आम एक क्या कह सकते हो एक फिनोमिना है, ये फिनोमिना होते हैं। अब इसमें ये क्या हो सकता है कि ये क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन के अधीन आ सकता है। सब्जेक्ट के साथ टू लगा रहे हो, सब्जेक्ट टू का मतलब अधीन आना है, और देयर से स्टार्ट कर रहे हो तो इन्वर्जन है, फियर की वर्ब is है। तो बहुत ही भयावह बात है, चिलिंगली यहाँ पे एडवर्ब है क्या कि मिसकैरेज अगर होता है किसी महिला को तो उसका भी क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन होगा, उसको भी आपराधिक दृष्टिकोण से देखा जाएगा। ऑन अ पॉजिटिव साइड अगर आप सकारात्मक पहलू की बात करें तो major US companies and some states, तो बहुत मुख्य जो यूएस की कंपनीज है, बड़ी कंपनीज है और कुछ स्टेट्स हैं, जैसे न्यूयॉर्क की बात कर लें, have started offering financial support, इन्होंने क्या कर दिया है, वित्तीय सपोर्ट देना शुरू कर दिया है एम्प्लॉयज को, and help for out of state abortion seekers, और उनको सहायता देनी शुरू कर दी है जो स्टेट से बाहर जाकर अबॉर्शन करवाना चाहें। Who seek medical intervention, ये उन, अ, अबॉर्शन सीकर्स की बात है। सीकर का मतलब चाहने वाले, जो अबॉर्ट करवाना चाहते हैं, अबॉर्शन करवाना चाहते हैं, जिनको मेडिकल इंटरवेंशन की आवश्यकता, इंटरवेंशन का इंटरफेरेंस होता है, हस्तक्षेप होता है, जो चाहते हैं कि डॉक्टर्स, अ, या फिर मेडिकल सहायता ली जाए। इन अबॉर्शन सपोर्टिंग स्टेट्स, कहाँ पर, उन राज्यों में जहाँ पर अबॉर्शन सपोर्ट करते हैं वहाँ पर, अ, करवाने के लिए। तो मेजर यूएस कंपनीज और सम स्टेट्स, ये वर्ब है, सब्जेक्ट है, इसकी वर्ब have started है, स्टार्टेड, अ, के साथ में जेरेंड लगता है, सीधा V zero plus I N G, तो ऑफरिंग आ रहा है। हु की वर्ब है वो सीक है, ठीक है। आगे देखिए, this will however make already bitter partisan polarisation worse. अब इससे क्या होगा, जैसे वो महिलाएँ उन स्टेट्स में जाएँगी जहां पे इसको सपोर्ट किया जा रहा है, तो इससे क्या होगा, पहले से ही बिटर मतलब बहुत ही कड़वाहट भरा, बहुत ही इंटेंस, पार्टीजन का मतलब होता है लॉयल या कट्टर को कह सकते हो, कोई एक पार्टी एक चीज को सपोर्ट करने वाला, पार्टी पोलराइजेशन ध्रुवीयकरण को बोलते हैं, बांटना कह सकते हो। अब चूंकि इस सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन ने अमेरिका को टेरिटोरियल डिवाइड कर दिया है, एक तरफ वो स्टेट्स हैं जो कि सपोर्ट करते हैं, एक तरफ वो स्टेट हैं जो सपोर्ट नहीं करते हैं, जो सपोर्ट नहीं करते हैं वहाँ प्रॉब्लम है, तो वो महिलाएं जो सपोर्ट नहीं करते हैं उन स्टेट्स से, उन स्टेट्स में जा सकती हैं जहाँ पे सपोर्टिंग है ये। तो अब ये कह रहा है कि इससे क्या होगा, इससे पहले से ही जो बटा हुआ है सब कुछ, एक राजनीतिक रूप से बांट दिया गया है अमेरिका को, इसकी कंडीशन जो है और ज़्यादा बदतर हो जाएगी। दिस की वर्ब will make है, ठीक है। It must also alarm Americans. अब इस चीज़ से यहाँ पे चिंता होनी चाहिए, अलार्म का मतलब चिंतित करना, एक प्रकार से आगाह करना, चेतावनी देना। तो इससे यहाँ पे अमेरिकन्स जो हैं उनको एक चेतावनी मिलनी, चेतावनी घंटी बजनी चाहिए। इट की वर्ब है वो मस्ट अलार्म है। ऑल्सो का प्रयोग मैन वर्ब से पहले करते हैं, याद रखिए। ऑल्सो जो है वो मैन वर्ब से पहले आता है, एडवर्ब है। तो इससे अब अमेरिकन्स को चिंता होनी चाहिए that the logic of Dobbs, कि जो लॉजिक है ये जो एक केस था, आया था नाम, उसमें डॉब्स का जो लॉजिक है, क्या लॉजिक था, हाइफन लगा के बताया that abortion is not mentioned in the US constitution, कि अबॉर्शन का जिक्र यूएस के संविधान में नहीं है, and is not covered by the landmark fourteenth amendment of 1868, और ये कवर नहीं है इसके द्वारा, मतलब ये इसके अधीन नहीं आता है। एक चौदहवां संशोधन हुआ था, फोर्टीन्थ अमेंडमेंट हुआ था 1868 में, ठीक है, उस संविधान संशोधन के अंदर भी इसका जिक्र नहीं है। That safeguards liberty, उस संशोधन में क्या था जो सुरक्षित रखता है लिबर्टी को, ये जो 1868 का संशोधन हुआ था उसमें लिबर्टी को सेफगार्ड करने की बात थी, सुरक्षित रखने की बात थी, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक जिक्र किया उसका, और फिर से आ जाइए इस पे। जो लॉजिक है डॉब्स का, has open the process for other rights to be taken away, तो इसने क्या कर दिया है, इसने एक प्रोसेस ओपन कर दिया है कि बाकी के अधिकार भी वापस लिए जा सकते हैं, जैसे ये अधिकार आपने वापस लिया वैसे और अधिकार वापस लिए जा सकते हैं, ठीक है। तो अब अमेरिकन्स को चिंता होनी चाहिए इस बात की कि जो अगर आप डॉब्स के लॉजिक के हिसाब से चलोगे तो उसने लॉजिक दिया था कि भी फोर्टीन्थ अमेंडमेंट हुआ तो उसके अंदर भी अबॉर्शन का जिक्र नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन में भी, संविधान में इसमें जिक्र नहीं है, इस हिसाब से सुप्रीम कोर्ट ने निर्णय दिया है नया, अभी जो निर्णय दिया है ना, तो अब इससे तो एक काम और सामने आ गया कि भाई और भी आप अधिकार वापस ले सकते हो, ऐसे तो ऐसे तो औरों का भी जिक्र नहीं है इस तरह से। अबॉर्शन की वर्ब is है, ठीक है, दैट यहाँ पे आ रहा है इस अमेंडमेंट के लिए, इसकी वर्ब सेफ गार्ड्स है, लिबर्टी फ्रीडम को बोलते हैं, और ये हैज ओपेंड जो है ये इस लॉजिक के लिए आ रहा है, मैंने इसको नहीं हाईलाइट किया, ये सब्जेक्ट है। आगे देखिए, फॉर now, अब के लिए President Joe Biden is Democratic Party, राष्ट्रपति जो बाइडन है और डेमोक्रेटिक पार्टी है, have vowed, vowed का मतलब होता है शपथ लेना, ठीक है, इसने प्रतिज्ञा की है, शपथ ली है, uh, to put Roe on the ballot in November's mid term elections. अब बैलेट जो है वो चुनाव मतपत्र को बोलते हैं, खैर, तो यहाँ पे नवंबर में जो मिड टर्म इलेक्शंस होने वाले हैं, ठीक है, उसमें इस बात को ये शामिल करेंगे, इस बात पे मतलब जिक्र करेंगे। रो मतलब वही एक केस था और इसके पक्ष में डिसीजन गया था, तो इसको अब ये चुनाव जो होने वाले हैं नवंबर में उसको ये क्या कर सकते हैं, केस मामले को यहाँ पे चुनाव के अंदर लेकर आएँगे, ये इन्होंने कसम खा रखी है। ये सब्जेक्ट हुआ, वर्ब है have vowed. But the way the US electoral system stacks up the numbers, लेकिन जिस तरीके से यूएस का चुनाव प्रणाली है, स्टैक अप का मतलब इंक्रीज इन नंबर और अमाउंट बताया था। Numbers in the senate, senate वहाँ का अपर हाउस है, अ, अमेरिका में, ठीक है, अपने यहाँ जैसे राज्यसभा है वैसे वहाँ पे अपर हाउस है। Against their efforts to break the filibuster, filibuster होता है किसी कानून को बनने से रोकने के लिए दिया गया लंबा भाषण। कोई कानून बनने वाला है, आप विवाद में ही टाइम निकाल दें, आर्ग्यूमेंट में टाइम निकाल दें, वो कानून बन ही ना पाए तो उसको फिलिबस्टर कहा जाता है।
लेकिन जिस तरीके से इलेक्ट्रो, जो यूएस का चुनावी सिस्टम है वो संख्या जुटा रहा है सीनेट के अंदर, अपर हाउस में, किसके चलते उनका एक प्रयास है कि वो फिलिबस्टर को ब्रेक करें, ये लंबे भाषण ना हो, कानून लागू कर दें। The effort to protect women, तो जो एक प्रयास है महिलाओं को सुरक्षित रखने का, likely be carried out incrementally, तो वो प्रयास जो है लाइकली संभव है ऐसा कि इसको एग्जीक्यूट किया जाएगा। इस प्रयास को इंक्रीमेंटली का मतलब है धीरे धीरे बढ़ते हुए क्रम में, ठीक है। Legal challenges at multiple levels, अब बढ़ते हुए क्रम में कैसे, कुछ कानूनी अड़चने आएंगी अलग अलग स्तरों पर। Support to women in red states, जो रिपब्लिकन स्टेट्स जहां पर रिपब्लिकन पार्टीज हैं वहां पर सपोर्ट करना महिलाओं को, ये भी बात है। एंड परसुएसिव, परसुएसिव का मतलब होता है कॉजेंट या स्ट्रॉन्ग, बहुत ही मजबूती से, और बहुत मजबूत राजनीतिक अभियान चलाए जाएंगे कहाँ, ग्रास रूट्स, मतलब निचले स्तर से, शुरुआत से, ठीक है। ग्रास रूट का मतलब होता है बिल्कुल बेसिक से। लेकिन जिस तरीके से यूएस का इलेक्टोरल सिस्टम, ये इलेक्टोरल जो है चुनाव संबंधित एडजेक्टिव है, इसकी वर्ब स्टैक्स अप है। तो जैसे ये संख्या जुटा रहा है सीनेट में, क्या प्रयास है इसका कि इस फिलिबस्टर को रोकने का, ब्रेक करने का, तो ये वो प्रयास है जो महिलाओं को प्रोटेक्ट करने का जो प्रयास है, will likely be carried out incrementally, तो ये प्रयास इंक्रीमेंटली संभावना है इसकी कैरी आउट करवाए जाने की, मतलब क्या कह सकते हो, एग्जीक्यूट, कैरी आउट का मतलब एग्जीक्यूट करना, लागू करना। अब ये क्या है वो कॉलन, ये जो साइन है इसको कॉलन बोलते हैं, आगे पूरा दे रखा है कि लीगल चैलेंजेस मल्टीपल लेवल्स पर, महिलाओं को सपोर्ट रेड स्टेट्स में, और कॉजेंट और या स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल कैंपेन्स कहाँ पर, ग्रास रूट स्तर पर, ठीक है। ये सब था आज के इस सेशन में। अब मिलेंगे कल ठीक शाम पाँच बजे, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू वेरी मच।